एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होप सो अच्छे होंगे। So I am your narrator Divya Rajput, welcome to all of you in new video. So guys, आज के इस वीडियो में बात करेंगे Sarojini Naidu की एक पोइम जिसका नाम है Song of Radha the milkmaid. तो इस पोइम के अंदर जो राधा रानी है वो अपने श्री कृष्ण को याद करती हैं और इस पोइम के अंदर राधा रानी और श्री कृष्ण के प्योर लव और उनके डिवाइन के बारे में बात की गई है। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं हमारी आज की इस जर्नी को। तो पोइम की शुरुआत होती है I carried my curds to the Mathura fair. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती है कि जो मेरी दही की मटकी है उसे लेकर के मैं मथुरा के मेले में जा रही थी। How softly the heifers were lowing. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि मैं मथुरा के मेले में अपनी दही की मटकी लेकर के जा रही थी और मैं देखती हूँ कि रास्ते में कुछ गायें जो है घास चर रही हैं और वो बहुत आराम से, बहुत सुकून से अपना काम कर रही हैं, बिना हिले डुले, बिना कुछ मूवमेंट करे वो अपने काम को करे जा रही हैं। I wanted to cry who will buy the curds that is white as the clouds in the sky. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि मैं चिल्लाना चाहती थी, मैं बोलना चाहती थी, मैं पूछना चाहती थी लोगों से कि कौन मेरे इस दही को खरीदेगा, मथुरा के मेले में कौन मेरे इस दही को खरीदेगा जो कि एकदम वाइट है, एकदम सफेद है क्लाउड्स की तरह। जैसे कि आसमान में बादल होते हैं वो बहुत ज्यादा सफेद होते हैं, वैसे ही जो मेरा दही है वो भी सफेद है। तो यहाँ पर राधा रानी अपने दही की प्योरिटी बता रही है, वो बता रही है कि मेरा दही बहुत ज्यादा प्योर है। फिर आगे की लाइंस में पोइट बोलती हैं when the breezes of Shravan are blowing. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि जैसे कि श्रावण के महीने में बादल एकदम क्लियरली दिखाई देते हैं, वैसे जो मेरा दही है वो एकदम क्लियर है, एकदम वाइट है। फिर आगे की लाइंस में पोइट बोलती हैं but my heart was so full of your beauty beloved. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि लेकिन मेरा जो दिल है वो तो सिर्फ आपको ही याद कर रहा है। अब यहाँ पर बिलव्ड किसे बोला गया है? तो यहाँ पर बिलव्ड बोला गया है श्री कृष्ण को। तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि लेकिन मेरा दिल तो सिर्फ आपको ही याद कर रहा है, मैं चाहती तो हूँ लोगों से पूछना कि मेरे दही को कौन खरीदेगा मथुरा के मेले में, लेकिन मुझे सिर्फ आपकी याद आ रही है, मैं तो सिर्फ आपके ही ख्यालों में खोई हुई हूँ। फिर आगे की लाइन्स में पोइट बोलती हैं they laughed as I cried without knowing Govinda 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 Govinda. तो यहाँ पर पोइट बोलती हैं, यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि मुझे पता ही नहीं चला कि कब मैंने आपका नाम पुकार लिया, कब मेरे मुंह से निकल गया गोविंदा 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 गोविंदा, और लोगों ने मेरे ऊपर हंसना शुरू कर दिया। लोग मेरे ऊपर हंसने लगे, जैसे ही मैंने आपका नाम पुकारा लोग मेरे ऊपर हंसने लग गए। How softly the river was flowing. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि जब मैं उस रास्ते से निकल रही थी मथुरा के मेले में जाने के लिए, जब मैं जा रही थी तो रास्ते में एक नदी दिखी और वो नदी बहुत आराम से फ्लो कर रही है, बहुत आराम से बह रही है। फिर आगे की लाइन्स में पोइट बोलती हैं I carried my pots to the Mathura tide. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि दही से भरे हुए जितने भी मेरे पास मटके थे उन सभी को उठा करके मैं जमुना नदी के किनारे जो नाव खड़ी हुई थी उसमें जाकर के बैठ जाती हूँ।
How gaily the rowers were rowing. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं, गेली का मतलब होता है खुश और रोवर्स का मतलब है जो नाव चलाते हैं। तो राधा रानी बोलती हैं कि वो नाव चलाने वाले लोग कितने ज़्यादा खुश थे। My comrades called ho let's dance let us sing and wear saffron garments to welcome the spring. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि नाव में जितने भी लोग मेरे साथ में बैठे हुए थे वो सभी बोल रहे थे कि हमें नाचना चाहिए, हमें गाना चाहिए और, अ, सेफ्रन गारमेंट्स पहनने चाहिए, मतलब केसरिए कपड़े पहनने चाहिए, भगवे कपड़े पहनने चाहिए। किसके लिए? स्प्रिंग का welcome करने के लिए। जो स्प्रिंग जो आने वाला है, स्प्रिंग सीजन आने वाला है, उसका welcome करने के लिए हमें जो है नाचना चाहिए, गाना चाहिए और भगवे कपड़े पहनने चाहिए, केसरिए कपड़े पहनने चाहिए। And pluck the new buds that are blowing. तो यहाँ पर, अ, राधा रानी बोलती हैं कि मेरे पास वाले लोग बोल रहे थे कि हमें जो है नाचना गाना चाहिए क्योंकि स्प्रिंग आ रहा है और साथ में ही जो है अब नई कलियां खिलेंगी, नए फूल आएंगे, तो हमें उन्हें भी तोड़ना चाहिए। But my hearts was so full of your music beloved. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं लेकिन सब लोग बोल रहे थे कि हमें नाचना चाहिए, गाना चाहिए, खुश होना चाहिए, welcome करना चाहिए स्प्रिंग का, लेकिन मेरे को तो सिर्फ आपकी याद आ रही थी, मेरे दिमाग में तो सिर्फ आपका ही नाम आ रहा था। They mocked when I cried without knowing Govinda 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 Govinda. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि जब मैं आपके बारे में सोच रही थी, जब मैं आपके बारे में सोच रही थी और जैसे ही मैंने आपका नाम पुकारा वैसे ही वो सब लोग मेरा मजाक उड़ाने लगे, मेरे ऊपर हंसने लगे। How gaily the river was flowing. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि वो जो रिवर थी, जिस नदी में हमारी नाव चल रही थी, जमुना नदी में, वो जो नदी थी वो बहुत खुशी से बह रही थी, वो बहुत खुशी से फ्लो हो रही थी। फिर आगे की लाइंस में बोलते हैं I carried my gifts to the Mathura shrine. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि जो मेरे गिफ्ट्स थे, अब गिफ्ट क्या थे, जो उनके पास दही का मटका था उसे लेकर के वो मथुरा श्राइन मतलब मथुरा के मंदिर जाती हैं। How brightly the torches were glowing. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि जो, अ, मंदिर था उसके अंदर जो टॉर्चेस थी, मतलब जो दीपक थे, अब मंदिर के अंदर घी के दीपक जलाए जाते हैं या फिर तेल के दीपक होते हैं, तो वो जो दीपक थे वो बहुत ज़्यादा ग्लो कर रहे थे, बहुत ज़्यादा चमक रहे थे। I folded my hands at the altars to pray और shining ones guard us by night and by day. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि मंदिर में जाकर के मैं मूर्ति, जो भगवान की मूर्ति वहाँ पर रखी हुई थी, उनके सामने जाकर के मैं अपने हाथों को फोल्ड करती हूँ और उन्हें जोड़ती हूँ भगवान से प्रार्थना करने के लिए, प्रे करने के लिए। और मैं भगवान से बोलती हूँ कि भगवान हमारी रक्षा करना, हमें हमेशा सुरक्षित रखना, चाहे वो दिन हो चाहे रात हो, आप हमेशा हमारे साथ रहना। And loudly the conch shells were blowing. इसका मतलब है कि जब मैं भगवान से प्रार्थना कर रही थी तो कॉन्च शेल्स होते हैं शंख, तो, अ, जब पूजा करते हैं तो शंख बजाए जाते हैं। तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि जब मैं भगवान से प्रार्थना कर रही थी उस समय जो शंख थे वो बहुत ज़्यादा लाउडली बज रहे थे, बहुत ज़्यादा उनकी आवाज़ आ रही थी। But my hearts was so lost in your worship beloved. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं लेकिन जो मेरा दिल था वो तो सिर्फ आपकी यादों में खोया हुआ था। अब यहाँ पर वो बात कर रही हैं श्री कृष्ण की।
तो यहाँ पर राधा रानी बोलती है कि मैं तो सिर्फ आपकी यादों में खोई हुई थी, मेरा जो दिल है वो तो सिर्फ आपकी यादों में ही खोया हुआ था। They were wroth when I cried without knowing Govinda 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 Govinda. तो यहाँ पर राधा रानी बोलती हैं कि मैं तो सिर्फ आपकी यादों में खोई हुई थी और मुझे पता ही नहीं चला कि कब मैंने आपका नाम पुकारा और मेरे मुँह से निकल गया गोविंदा। और जो लोग वहाँ पर खड़े हुए थे, मेरे आसपास जो लोग खड़े थे, जैसे ही उन्होंने मेरी आवाज़ सुनी और जैसे ही उन्होंने सुना कि मैंने गोविंदा पुकारा, वो सभी लोग नाराज़ हो गए, वो सभी लोग रौथ हो गए, क्योंकि उन्हें लगा कि मैं जिस भगवान के सामने खड़ी हूँ, जिस भगवान के मंदिर में खड़ी हूँ, उनके बारे में, उनके नाम को पुकारने की जगह मैं गोविंदा का नाम पुकार रही हूँ। इस बात को सुनकर के वो जो लोग थे वो नाराज़ हो जाते हैं। How brightly the river was flowing. तो यहाँ पर जो, अ, पोइट है वो बोलती हैं कि जो नदी है, जो जमुना नदी है, वो कितनी ज़्यादा ब्राइटली फ्लो हो रही है, कितनी ज़्यादा चमक रही है और वो बह रही है। तो यहाँ पर जो आपकी पोइम है वो कंप्लीट होती है। होप सो आपको मेरा एक्सप्लेनेशन, मेरा नरेशन अच्छा लगा होगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो please subscribe the channel and share with your friends. और अगर आपको किसी और पोएम का एक्सप्लेनेशन चाहिए मेरी आवाज़ में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।